असलावलेकूम गाईज वेलकूम बेक टू मैं चैनल अलकिंग किचन आज हम बनाएंगे हैदराबादी भिंडी तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाफट यह मैंने लिये हैं पांच अनियन मेडियम साइज के पांच ग्राम भिंडी लिये मैंने और अच्छे से दो के सुका के फिर से चोटे चोटे पीसी में कट कर लिये और यह मैंने तेल गरम करने रख दिया है तेल मैंने नाइंटी एमेल लिया है और मेरा तेल गरम मेरे भिंडी में रख दूँंगी और इसे वर नेंगी मेडियम पे रख करना है और यह सुर्ड शंद हो जाएगी है आई है तो यह देखो हमारे भिंडी फ्राइए हो चुकि है तब इसे निकाल लेंगे जार में लेकर ज़िए है उसो आपको कैसे पतार करना है तो यह ऐसे तूट जाएगी तो समझा हमारी भिंडी फ्राइ हो चुकिए तो वही तेल रखा है मेडियूम फ्लैम है इसे में डालूंगी एक चमत जीरा और जो मेरा टमाटर और अनियन था उसका मैंने दोनों का पेस्ट बना लिया है यह दोनों की पेस्ट है जीरा हमारा फ्राइ हो चुका है अब मैं इसके अंदर एड़ कर दूँगी जो हमारा अनियन पेस्ट था वो और जब तक यह गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता तब तक हम इसे फ्राइ होने देंगे तो यह पकड़ाए थैंक्यों गाइज आपने मेरे 500 सब्सक्राइबर कर दी ऐसे प्यार देते रहे ना तो यह देखे हमारी फ्राइ हो चुकिए अब इसे में आदी चमच हल्दी डाल रही हूं अब एट करूंगी मैं ए वन एट हाफ स्पून रेड चिली दनिया पाउडर एक चमच इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर इसमेट करेंगे टामाटर का जो पेस्ट हावो अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमेट कर देंगे हम जिंजर कालिक पेस्ट दो और आधी चमच अच्छेसे मिंस कर लेंगे और इसे फ्राइय होने देंगे मिकसिब पा से दस मेंड तक मेडियम फ्लेंपे ठोडा सा पाणियंड करेंगे अब इससे फ्राइय होने देंगे मेडियम फ्लेंपे दो carefully Presto अब इसे में आट कर दोंगी नमक स्वादा नुसर यह मैं कस्तूरी में थेट कर रही हो यह में थेट करूँगे खोपरा प्रस करावा दो चमच तेंक यू आपने भी तक मेरे चनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो जाएं सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें कमेंट करना ना भूले अब मैं एट करेंगे गरम मसाला एक स्ट्रमच अब इसमें मसाला तयार हो चुका है तो इसमें मेरे भिंडी एट कर दूँगी भिंडी एट करने के वादा हम इसे पास से छे मिनिट पकाएंगे पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद ये दिखे हमारी बिंडी तयार उचकी है मज़ेदार लजीज सबको पसंद आती है ये इसे बिंडी कौल नहीं कर चाहेगा तो ये हमारी बिंडी तयार है ये दिखे है आहाँ मस्ते हैं आप मिलते हैं नए वीडियो के साथ बाए बाए अला आफीस टेकेर